सब्सक्राइब कर दो हमारे रिट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बेल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नमस्क्रा दोस्तो आज भी का मारे आपके उट्यूजन जीपेटस में पॉपस सफाकत है तो दोस्तो आज की वीडियो को अब मेरे को सभी ये कमेंट करके बता हो कि आपका आज का वेपर कैसा हुआ और ये भी कमेंट करके बताना किते माक्स आप एक्सपैक कर रहे हो आज के बॉड्य एक्जाम सब्सक्राइबंदे मेरे को सबसक्राइब मेरे के इसे चाम के भी तो आज की आज का बॉड्य स्टो बॉड कर ने उसको कीधे लार हीक्ट पहुं है और इस नही disrupt लग रहा है तो आज की पेपर को अपने ठीक ठाक सा कह सकते हैं जितना अपनों को लग़ा था कि फेपर लेंग नहीं था सारे स्टुरेंट का टाइम से पहली कंप्रीट हो गया कुछ पूरे-पूरे टाइम पर कंप्रीट हुआ तो पेपर लेंची जादा भी नहीं था पेपर जैसा मैंत का होना चाहिए जैसा डिजर्व करता है उसी तरीके पेपर आया था कुछ कोशन से तो रिपीटेड थे और कुछ कोशन से तो नहीं नहीं थे कई कोशन फॉर्मूला बेस से और कई कोशन मतलब पेपर ओवरल देखा तो काफी ध्यान में रखकर बहुत ज़्यादा एक्सपीरेंस रीचर ने बनाया इस तरीके पेपर था क्योंकि उन्होंने इस तरीक पेपर को डिवाइड गया है कि हर एक स्टुटेंट इसको अच्छी लेना उससे पहले आप टैंसर मतलो अब इंजय करो जितना हो सके आप इंजय करो जब आपके बॉर्ड एक्जम खतम हो चुके तो मैं आप से विक बात रिक्वेस्ट करूंगा कि लबग 5-6 दिन कम से कम थोड़ा घर से बार कम निकलना जितना हो सके गर पर टाइम स्पैंड आगर आप जी मेंड की तर्फिशक करना सात्यों फीचर करा हो जी मेंडुक का एक्जाम होने वाला उसकी तयारी कर डियो तो घर पे बैटकि तयारी करना अगर आपके अगे कोई प्लैन नहींड़ा मोर्च कोई ấy कोई पबसी घेलो कोई भी गेम खे Git καसि आप सब चुब arise क का यूज करो जित्ते आपने 20 से 25 दिन स्ट्रेस लिया तो अब आपको फ्री टाइम है उस फ्री टाइम के अंदर आप गर पर बैढ़के ऐसे काम करो जो आपको करने चाहिए बाकी का इस टैंस मतलो अब आपके बोर्ड एक्जाम खतम हो गए तो फुल लाइप का और अगर आ तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी अपने फिर्म लेके नेक्स वीडियों तर तक आपसे भी मने ध्यान को लाइप इंजाए करो